कि आप सब जानना चाहते हैं कि ये जो बातें हो रही हैं कि 30 परसेंट टैक्स लगेगा, आपको जो प्रॉफिट होगा cryptocurrencies पे एंड जो एक परसेंट टीडीएस लगेगा तो वो किस तरह कैलकुलेट होगा, तो क्या आप यहाँ पर टैक्सेशन प्रोसीजर जानना चाहते हैं? So hello everyone, welcome to Finstreet. आज की इस वीडियो में जो बातें मैंने पहले डिस्कस की वो सारी बातें जानेंगे, हर एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन कवर करेंगे एंड ये सारी बातें आप सभी के लिए जाननी बेहद ज़रूरी है। सो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और अगर आप चाहते हैं हमारी वीडियो आपके पास सबसे पहले आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिएगा। तो पहले कंपोनेंट की बात करते हैं जो है वन परसेंट टीडीएस। टीडीएस यानी टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। तो गवर्नमेंट ने कहा है कि यहाँ पर एक परसेंट का टीडीएस लगेगा, तो वो कैसे लगेगा? फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैंने cryptocurrency को परचेज करना है, मैं बायर और आप यहाँ पर सेलर। तो यहाँ पर आपने हंड्रेड रुपीज़ की crypto मुझे बेची, ठीक है, और मैंने हंड्रेड रुपीज़ की crypto को खरीदा, लेकिन मुझे आपको हंड्रेड रुपीज़ देने चाहिए, लेकिन मैं आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ दूंगी। क्यों? क्योंकि एक परसेंट जो है वो यहाँ पर टीडीएस जाएगा, मतलब कि आपके बिहाफ पे वो एक परसेंट मैं गवर्नमेंट को दूंगी, तो वो एक परसेंट गवर्नमेंट के पास जाएगा, मैं आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ दूंगी और एक कहाँ जाएगा, एक परसेंट कहाँ जाएगा, गवर्नमेंट के पास। तो इससे क्या होगा, जो गवर्नमेंट है उसके पास पूरा रिकॉर्ड आ जाएगा, वो ट्रैक कर सकेगी कि कौन सी cryptocurrency की यहाँ पर ट्रांसफ़र हुई है। साथ ही साथ उसे पता चल जाएगा कि मैंने यहाँ पर cryptocurrency को बाय किया है एंड आपने यहाँ पर सेल किया है। तो अगर मैं बात करूँ कि ये टीडीएस किस पे लगेगा, तो जो फियाट टू crypto ट्रांजैक्शन होंगी एंड जो crypto टू crypto ट्रांजैक्शन होगी उन पर लगेगा। देखा जाए तो सभी ट्रांजैक्शंस पे होगा ये, तो वन परसेंट टीडीएस देना होगा। तो आई होप आपको ये टीडीएस समझ आ गया होगा। सेकंड कंपोनेंट की बात करते हैं, जो दूसरी बात हो रही है कि थर्टी परसेंट टैक्स देना होगा हमें जो गेन होगा cryptocurrency पे। तो अब ये प्रॉफिट कैसे आएगा? सबसे पहले आप यहाँ पर देखोगे कि उस cryptocurrency की नेट प्रेजेंट वैल्यू क्या है। मान लो उस cryptocurrency आपने उसको खरीदा था सौ रुपये में, अब उसकी वैल्यू हो गई दो सौ रुपये। तो प्रॉफिट कैसे आएगा? जो नेट प्रेजेंट वैल्यू होगी उस cryptocurrency की, उसमें से आप माइनस कर दोगे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को, मतलब उस प्राइस को माइनस कर दोगे जिस पे आपने उसको खरीदा था, ये आप जानते होगे। तो मान लो आपने सौ रुपये में cryptocurrency खरीदी, अब उसका प्राइस दो सौ हो गया, तो 200 माइनस हंड्रेड कितना हुआ, 100। तो मतलब आपको प्रॉफिट हुआ 100 का। तो आपको जो प्रॉफिट हुआ है आपको उस पर टैक्स देना है। तो 100 का 30% गवर्नमेंट के पास गया, तीस रुपए गवर्नमेंट के पास गए और 70% किसके पास आ गए, आपके पास। तो आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। एंड आपको ये जो टैक्स देना होगा 30% आपकी cryptocurrency के गेन पे, ये आपको फाइनेंशियल, हर फाइनेंशियल ईयर देना होगा एंड इसकी अकम्प्लिशमेंट नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर से स्टार्ट होने वाली है।
अगर और बात की जाए, मान लो आपको इस फाइनेंशियल ईयर में हंड्रेड का ही प्रॉफिट हुआ है एंड हंड्रेड का ही लॉस हुआ है, तो ये आपस में कंपनसेट हो जाएगा, तो आपको जो टैक्स देना होगा वो हो जाएगा जीरो। तो मतलब ये आपस में कंपनसेट हो गई वैल्यू, तो ये हो गया जीरो। तो आई होप आपको ये समझ आ गया होगा एंड आपको ये जो टैक्स है वो हर फाइनेंशियल ईयर देना होगा एंड जो TDS है वो हर ट्रांजैक्शन पर देना होगा। अगर आप किसी को cryptocurrency गिफ्ट भी कर रहे हो तो यहाँ पर रिसीवर एंड पे उसको भी टैक्स देना होगा। सो आई होप आप सबको समझ आ गया होगा जो हमने आज इस वीडियो में देखा। आई होप काफ़ी हद तक आपकी क्वेरीज यहाँ पर ख़त्म हो गई होंगी, काफ़ी प्रॉब्लम्स आपकी सॉल्व हो गई होंगी। So this was for all about today. अगर आप चाहते हैं कि ये इन्फॉर्मेशन आपके फ्रेंड्स तक भी पहुँचे तो उन्हें भी शेयर ज़रूर कर दीजिएगा एंड वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। We will come again with another such information. Till then stay tuned and follow Finstreet for more such updates.